साथियों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से मेरे चैनल पर। और यहाँ पे भी आपके लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट है। तो जैसा कि आपको इंतजार था आपके NTA PhD entrance exam जो कि DU, JNU, BHU की तरफ से आपका कंडक्ट कराया गया था, तो अब अगर आप इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे विजिट करेंगे तो यहाँ पे एक आपको नोटिफिकेशन देखने को मिलेगा जहाँ पे एनटीए ने आपके रिजल्ट को डिक्लेयर कर दिया है। हालांकि यहाँ पे चीज ध्यान रखिएगा, ये आपका फाइनल रिजल्ट नहीं है, बहुत ध्यान से सुनिएगा, ये आपका केवल स्कोर है जो कि एनटीए का काम था उसने करा दिया है। अब ये स्कोर के बेसिस पे आपकी जो यूनिवर्सिटीज हैं जैसे आपका DU, JNU, BHU, BBAU, आपकी एक सेपरेट मेरिट लिस्ट निकालेंगे और आपको वहां पे काउंसलिंग पार्ट पे जाना होगा। बाकी आपको करना कुछ नहीं है, यहाँ पे आपको एक साइन इन का ऑप्शन देगा। जब आप साइन इन पे क्लिक करेंगे तो अपना लॉगिन पासवर्ड या तो फिर आप मतलब जिस भी तरीके से आप उसको लॉगिन करेंगे, और जब आप उसको लॉगिन कर लेंगे तो आपको इस तरीके से इंटरफेस देखने को मिलेगा। और जब यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा डाउनलोड या प्रिंट स्कोर कार्ड, उसको बहुत ही सावधानी के साथ कर लीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं आएगा। बाकी नोटिफिकेशन आपकी ये दी गई है, तो हम इसको नोटिफिकेशन को आपको थोड़ा सा डिटेल में यहाँ पे देख लेते हैं, जो कि आपका प्रेस रिलीज है जो कि 24 नवंबर 2023 आज का ये है। और आपका रिजल्ट यहाँ पे डिक्लेयर किया गया है, बताया गया है कि ये एग्जाम आपका 26, 27, 30 और 31 तारीख में कंडक्ट कराया गया था, जिसमें आपके 50,971 कैंडिडेट्स थे, जिसमें से फॉर्म भरे थे, जिसमें से केवल 35,000 बच्चों ने इसमें अपीयर हुए। लगभग 36,000 बच्चों ने इस फॉर्म को फिल किया था। बाकी इतने सेंटर पे हुआ, यहाँ पे आंसर की वगैरह भी दी गई है। बाकी इसकी हाँ एक चीज और मैं कहूंगा, फाइनल आंसर की भी आपकी रिलीज कर दी जाएगी, तो उसके बेसिस पे जैसा कि हम बायोलॉजी पार्ट को डिटेल डील करते हैं तो हम वहां पे देख लेंगे कि किस क्वेश्चन आंसर में चैलेंजेस को एक्सेप्ट किया गया है। बाकी यहाँ पे डिस्प्ले किया गया, रिस्पॉन्स शीट किया गया था, चैलेंज को किया गया, जिसमें आपका 320 आंसर की चैलेंज रिसीव किए गए, जिसमें 221 जो थे वो यूनिक थे, यानी कि 221 चैलेंजेस को यहाँ पे उन्होंने एक्सेप्ट किया है। ठीक है, बाकी यहाँ पर इसी के बेस पर जो है वो आपका फाइनल स्कोर कार्ड जो है आपका रिलीज किया गया है। और यहाँ पे साफ मेंशन किया गया है कि एनटीए का रोल क्या था। तो एनटीए का रोल केवल रजिस्ट्रेशन कराना था, एग्जाम को कंडक्ट कराना था, होस्ट करना था, इनवाइटिंग चैलेंज करना था और आपके स्कोर कार्ड को डिटेल करना था। यानी कि इसके बाद आप इनसे कोई भी बहुत ज्यादा उम्मीद मत करिएगा। बाकी सेपरेट में इन्होंने यहाँ पे आपके कैटेगरी वाइज भी बता दिया है कि कितने बच्चों ने यहाँ पे एप्लीकेशन फॉर्म्स को फिल किया था और क्या किस तरीके से अपीयर हुए हैं, तो इसके रिगार्डिंग भी कट ऑफ को और अच्छे से प्रिडिक्ट करने में आपको आइडिया लग सकता है, तो वो भी हम एक सेपरेट वीडियो में देख लेंगे। बाकी बहुत सारी चीजें यहाँ पे मेंशन की गई है। तो ओवरऑल यही सिनेरियो है जो कि अपने प्रेस रिलीज में एनटीए ने बताया है। तो यहाँ पर जो चीजें हैं, बाकी यहाँ पे लिखा गया है कि the result of the candidate have also been shared with the universities, यानी कि जो आपकी पार्टिसिपेटिंग यूनिवर्सिटीज थी उनको शेयर कर दिया गया है। Candidate are advised to be in touch with the respective university and institute for the further detail, यानी कि आपको अब फर्दर उन यूनिवर्सिटीज की वेबसाइट पे विजिट करना होगा। हालांकि अभी 3 दिन तो छुट्टी ही होगी, तो मान के चलिए नेक्स्ट वीक से जो मैं कहूंगा कि आपकी चीजें एक्टिव होंगी, मतलब यूनिवर्सिटीज भी अपने लेवल पे जो जिस तरीके से भी उनको एडमिशन लेना होगा वो उन चीजों को करेंगी। बाकी आप हमारे चैनल पे बने रहेंगे तो आपको सारी इन्फॉर्मेशन दी जाएगी। बाकी एक चीज मैं यहाँ पे आपको और दिखा देता हूँ, जब आप अपने स्कोर कार्ड को डाउनलोड करेंगे, ये किसी बच्चे का स्कोर कार्ड है जो कि आप यहाँ पे देख सकते हैं।
राइट। अब यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ, ये आपका स्कोर कार्ड है। जैसे सपोज that एक ही स्कोर कार्ड आपको मिलेगा, चाहे आप कितने भी पेपर दिए होंगे। अगर आपने जैसे सपोज that इस बच्चे ने बायोकेमिस्ट्री का दिया तो उसके 256 मार्क्स हैं, जूलॉजी में इतने मार्क्स हैं, तो कुल मिला के ये चीजें होती हैं। मैक्सिमम मार्क्स जो है वो आपका 400 नंबर का ये पेपर था। इलेक्ट्रॉनिक जनरेटेड स्कोर कार्ड है जो कि एनटीए ने पब्लिश किया गया है। बाकी candidate particular including category and person with benchmark have been indicated mention किया गया है। कोई सेपरेट इंटीमेशन स्कोर कार्ड नहीं दिया जाएगा, जो है यही है। और एनटीए ने अपनी तरफ से पूरा ड्यू केयर किया है कि आपके स्कोर कार्ड को सही से अपलोड किया जाए। In case of any inverted error the NTA reserve the right to rectify the same. अगर इसमें कोई भी कमियां होती है तो एनटीए के पास राइट है, अगर आप उनको कंप्लेन करेंगे तो वो इन चीजों को रेक्टिफाई करेंगे। तो आशा है कि ये बहुत ही इंफॉर्मेशन, इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन थी जो आपको दे दी गई है। बाकी आप अपने लॉगिन करके आप अपने स्कोर कार्ड को जरूर चेक करिए और हमारे साथ साझा करिए कि आपके कितने नंबर आए। अगर आपके बहुत अच्छे नंबर आए हैं, ठीक है, तो भी आप हमारे साथ जुड़ के अपने बात को रख सकते हैं। और इस तरीके से आप अपडेटेड रहिए, हमारे साथ जुड़े रहिए, ताकि फर्दर जो भी इंफॉर्मेशन आपके रिगार्डिंग आती है इस प्रक्रिया में और क्या-क्या आपको करना होगा वो भी इस चैनल के माध्यम से आपको सर्वप्रथम बता दिया जाएगा। बाकी ये वीडियो, ये इन्फॉर्मेशन, ये सारी चीजें आपको अच्छी लगी हो तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन के साथ। Thank you very much.